नमस्कारम सत्कुरू, मेरी शादी हो गई है, लेकिन मैं अध्यात्मिक रूप से आगे बढ़ना चाहती हूँ. क्या शादी और परिवार मेरे अध्यात्मिक विकास में मदद कर सकते हैं या ये रुकावट है? अगर आपको केवल अपने आध्यात्मिक विकास से मतलब है, तो अगर आपका पार्टनर एक राक्षस होना, तो सबसे बढ़िया होगा. अगर आपका उद्देश केवल आध्यात्मिक विकास है तो पर आपका पार्टनर आपके पती पत्नी सिर्फ आध्यात्मिक विकास के लिए नहीं होते आपको परिवार में एक खुश्णमा जीवन भी चाहिए होता है तब आपको किसी ऐसे को चूज करना होगा जिसे आप पसंद करते हैं पर वो थोड़ा इस धर्टी के हर इंसान में कुछ न कुछ ऐसा होगा ही जो आपको पसंद नहीं आता है कि नहीं तो आप उस हिस्से को अपने आध्यात्मिक विकास के लिए काम में लईए और बाकी बचे का अनन्द लीजे बस एक जीवन की तरह तो अगर आपका इरादा एक अच्छा परिवार पाने का है तब दो लोगों के बीच थोड़ा बहुत तालमेल होना चाहिए नहीं तो यह नहीं चलेगा खासकर अगर आपके बच्चे हो चुके हैं तब तो तालमेल होना ही चाहिए नहीं तो आप उस नए जीवन को खराब कर देंगे जो अभी अभी आया है अगर आपने एक गंदा माहौल बनाया तो आप उस जीवन के साथ गलत कर रहे होंगे जो अभी खिल रहा है यह हग किसी को नहीं है पर लोग ऐसा कर रहे है आप खुद को जितना मर्जी उलजा सकते है यह आप पर है पर आप उस नए जीवन के साथ खिलवार नहीं कर सकते जो बस अभी विक्सित हो रहा है काश कि बच्चे पैदा करना और कठिन काम होता यह बहुत जादा आसान है यह कितनी आसानी से हो जाता है अगर यह और जादा कठिन काम होता तो सिर्फ वही उस रास्ते पर जाते जो सच में जानना चाहते है यह यह इतनी आसान चीज है मजबूरी में हो जाने वाली चीज है बस यूँ ही यह हो जाता है तो अगर आप बढ़िया जीवन जीना चाहते हैं घर परिवार वाली जिन्दगी तब आपको तालमेल बनाना पड़ेगा और इस तालमेल के लिए कम से कम कुछ चीजों में आपसी समानता होनी चाहिए पर अगर आपको आध्यात्मिक जीवन चाहिए तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि दूसरा इंसान कैसा है आप हर चीज को अपने विकास के लिए काम मिला सकते हैं हर चीज को अपनी उन्नती के लिए अगर आपका फोकुस के वाल इसी पर है तो पर आम तोर पर आपका फोकुस दोनों तरफ होता है आपको थोड़ा वो भी चाहिए और थोड़ा सही ये भी ये मिला जुला खेल है इसलिए ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है देखें अगर आपको बस एक बॉल को उच्छाल कर कैच करना हो ये उच्छाली और कैच कर लिए ये असान है अगर आपको दो करनी है, यह थोड़ा मुश्किल होगा. आपको तीन करनी हो, और महनत लगेगे. आपको पांच करनी है, मुश्किल है, है ना? तो आप अपने जीवन में कितनी बाजीगरी करना चाहते हैं? यह चुनाओ हर व्यक्ति को करना होता है. अगर आप आसानी से एक साथ, बारा गेंदे उच्छाल कर करतब कर सकते हैं, तो कमाल है. पर जादा तर लोग पागल हो जाएंगे. अगर वो दो या तीन से जादा के साथ ऐसा करने की कोशिश करें तो, ऐसे लोगों के लिए अच्छा होगा कि वो इसी रेंज में रहें. या बस एक ही बॉल के साथ खेलें, केवल आध्यात्मिक बॉल से, यह आसान होगा. केवल आध्यात्मिक बॉल से उनके लिए बड़ा आसान होगा सोते सोते भी वो एक बॉल के साथ खेल सकते हैं दो के साथ ये थोड़ा जटिल हो जाता है जैसे जैसे नमबर बढ़ेगा ये और भी जटिल होता जाएगा अब आप आध्यात में खोना चाहते हैं, आपको एक बढ़िया पारिवारिक जीवन चाहिए, आपको एक अच्छा पती बनना है, अच्छी पत्नी, अच्छा पिता, अच्छा पडोसी, सामाज एक रूप से सक्री होना है. आप महत्वा कांक्शी हैं, आप दुनिया जीतना चाहते हैं, आप बिजनस करना चाहते हैं, आप कई सारी चीज़ने करना चाहते हैं, इसमें कुछ गलत नहीं है, पर इसके लिए अलग-अलग सतर के एक शमता ही चाहिए, गलत कुछ भी नहीं है, पर आपको यह देखना होग कि आप कितनी चीज़ें करने में सक्षम है और कितनों के लिए नहीं है अगर आप अपनी शमता से ज़ादा गेंदें उच्छालने लगेंगे तो आप भटक जाएंगे पूरी तरह से ये आपको बिलकुल पागल कर देगा ये जीवन की साधारन चीज़ें हैं जो लोगों को तोड़ रही है बस जीवन चलाने की कोशिश है बिजनिस में सभल होने की कोशिश है एक अच्छा परिवार बनाने की कोशिश है ये चीज़ें लोगों को ठुक्राओं में तोड़े डाल रही है लोगों के दिमाग खराब हो रहे हैं, उनके दिल तूट रहे हैं, वो खुद की जान लेने की कगार पर हैं ये सब इसलिए हो रहा है, क्योंकि आप कुछ जादा ही गेनो वाला कर्तब करने की कोशिश में हैं, जो कि आपके बस के बाहर की बात है क्या ये गलत है? नहीं, इसमें कुछ गलत नहीं है, ये बस ऐसा है कि जब आप अपने क्षमताओं से कुछ जादा करने की कोशिश करते हैं, तो आप बावले हो जाते हैं, क्योंकि आपने पांच होंगे इनों में निवेश कर रखा हैं, और अगर इनमें से एक भी गिर गई, तो आप पागल हो जाएंगे, आपका बिजनेस सफल है, पर आपके बच्चे अच्छा नहीं कर रहे हैं, क्या आप ठीक रहेंगे? नहीं, आपके बच्चे बढ़ियां है, पत्नी बढ़िया है, पर बिजनेस डूगा जा रहा है, आप ठीक रहेंगे? नहीं, या पिर ऐसा ह कि सब कुछ तो ठीक है, पर आपकी सेहत ठीक नहीं है, ठीक रहेंगे आप, नहीं, तो ये ऐसा ही है, अगर एक बॉल भी नीचे गिर गई, तो ये आपका दिमाग खराब कर देगी, है न, बाकि सब बढ़िया हैं, बस एक गिर जाए, वही समस्या बन जाएगी, है न, तो ता सहनशीलता, सहनशीलता चाहिए होती है न, कोई लगातार एक धंका है, और आप उसके साथ तालमेल बिठाना चाहते हैं, पर उसके तरीकों पर चलना नहीं चाहते हैं, इसके लिए बहुत सारी सहनशीलता चाहिए, हाँ या न, जिनसे आप प्यार करते हैं, उनके साथ रहन असान नहीं है, उपर से आपको कहा जाता है कि अपने पडोसियों से भी प्रेम करो, आपके अंदर सबसे ज़्यादा कश्ट उन लोगों की वज़े से होता है जिनसे आप प्यार करते हैं, ऐसा ही है न, हमेशा, तो अगर आप पडोसियों से प्रेम करें, तो आप सारी दुनि पर वो आसान है, सारी दुनिया से प्रेम करना आसान है, क्योंकि आपको किसी को प्रेम नहीं करना होता, ये बस एक धारणा है, तो आप करें क्या? एक चीज़ी है, कि आप खुद को ऐसे रूपांतरित कर लीजिये, कि आपकी उपस्थिती में, अंजाने में ही, उनकी दिशा बदल जाए, अगर आप अकेले चलना चाहते हैं, तो ये बहुत आसान है, पर अगर आप लोगों को अपने साथ लेकर चलना चाहते हैं, तो इसके लिए पर्याप्त खोशिश करनी पड़ती हैं, जब गौतम से ये सवाल पूछा गया, किस मार्क पर अकेले चलना बहतर है, या किसी साथ अकेले चलना बहतर है, बजाए किसी मूर्क के साथ चलने के, क्योंकि वो आपको निचोड सकते हैं, वो आपकी इतनी सारी उर्जा और समय ले सकते हैं, और आपको क्या पता, वो आपसे ज़्यादा ताकतवर हो सकते हैं, और वो आपको अपने रास्ते कीच कर ले जा सकते हैं, बजाए इसके, कि आप उन्हें अपने रास्ते ला पाएं, बहु मैं बस इतना कह रहा हूँ, कि इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसे चलते हैं, जहां तक आपके आध्यात्मिक प्रक्रिया का सवाल है, आप वैसे भी अकेले ही हैं, कोई आपके साथ नहीं है, केवल ये शारिरिक चीजें, बस जो जीवन की भहतिक चीजें हैं, उन्हें आप लोगों से बाढ़ सकते हैं, आप अकेले आते हैं और अकेले जाते हैं, है न? अगर आपका जुलवा भाई या भेहन भी हो, तब भी आप अकेले ही आते हैं और अकेले ही जाते हैं, है की नहीं? तो जब बात आत्म की हो, तो आपको वैसे भी अकेले ही चलना है, तो इन चीजों को मिक्समत कीजे इसलिए अपने उस हिस्से को आप अच्छे से सम्हालिए और भौतिक वाले हिस्से को अपने इक्षमत आनुसार जितना आप से हो सके, आप कीजे अगर वो आपके साथ आएं, तो बहुत बढ़िया होगा अगर वो नहीं आते, तो उनसे द्वेश मत रखे बस इतना है, कि आपको उनके रास्ते नहीं जाना है शायद किसी दिन जब डॉक्टर उन्हें बताएगा कि उनका लिवर गड़बड है, तब वो शायद दिविता को खोजे आपने देखा है, लोग होते हैं जो सुबै टहलने जाते हैं, हर कोई नहीं ये कुछ खास तरह के लोग होते हैं, सभी लगबग पचास-पचपन की उमर के उपर वाले होते हैं वो दुबले हो चुके हैं, और वो तेस-तेस चलते हैं हर रोज बिलकुल नियम बना कर हो जाते हैं ये आम तोर पर वो लोग हैं, जिनको दिल से जुड़ी प्राब्लम्स हुई है, वो लगबग मरी गए थे तभी उनके डॉक्टर ने उनको बताया या तो ये कीजिये, नहीं तो आप गए अब उनका चलना वैसे है, जैसे कोई धर्म निभाता है खाली संडे की सुबह नहीं, हर सुबह अपने ऐसे लोग देखें, अचाना को बदल जाते हैं वो ठीक से खाते हैं, हर चीज़ ठीक से करते हैं क्योंकि जीवन और मौत का डर बैठके आए तो अलग अलग तरह के लोगों को अलग अलग तरह का प्रोच साहन चाहिए अगर आप समझदार हैं, तो आप बस देख कर समझ जाएंगे अगर आप समझदार नहीं हैं, तो आप मारखा कर सीखेंगे जिन्दगी आपको मारेगी तो आप ये पक्का कीजिए कि अपने जीवन के आध्यात्मिक हिस्से को आप सौ प्रितिशर ठीक से समझदें आपके जीवन का भौती किस्सा कभी भी सौ प्रितिशर ठीक नहीं होता ये कभी होगी नहीं सकता, ऐसा ही है न? ऐसी कोई फैमली होती है क्या, जो परफेक्ट फैमली है? ऐसा कोई रिष्टा होता है क्या जो परफेक्ट रिष्टा हो ऐसा कोई बिजनेस होता है क्या जो परफेक्ट बिजनेस हो ऐसा कोई करियर होता है क्या जो परफेक्ट करियर हो ऐसी कोई चीज नहीं होती, मत खोजी उसे आपका जिवन व्यर्थ हो जाएगा और बस कालपनिक रहेगा अगर आप ऐसी चीज़ें खो जाएंगे ये बस उसी हद तक हो पाते हैं जितनी संभालनी की आप में एक शमता होती है बस ये ठीक है अगर वो बरबादी पर नहीं उतारू है तो ये चलेगा अगर आप में एक शमता है